Welcome back students. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भारत का प्रागैतिहासिक एवं आद्य इतिहास, यानी कि pre history and proto history of India, जो कि आपके सभी के all UG courses semester five में शामिल किया गया है। ये आपका डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव कोर्स है डीएससी हिस्ट्री का as per the UGC act 2022 and national education policy 2020। तो इस पेपर का बेटे मैंने सिलेबस आपको टैली किया कराया हुआ है, पहले वीडियो शेयर किया हुआ है। उसके बाद पहले पार्ट के मैंने दो वीडियो आपको शेयर किए हुए हैं। लंबे लंबे पार्ट हैं, इसमें थोड़ा सा शुरुआती पार्ट थोड़े से लंबे हैं, जैसा कि आपके आमतौर पर हिस्ट्री के सभी पेपर्स में होता है। तो ये दूसरा पार्ट भी थोड़ा सा लंबा है, कोशिश करूंगी एक वीडियो में कंप्लीट हो जाए, लेकिन हो सकता है दो वीडियो भी बनाने पड़े इसके लिए। तो आप लोग इसको देखते रहिए, समझते रहिए, और चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत जल्दी से कर लीजिए बेटे। ये दूसरा लेसन जो आपका है ये पूरे के पूरे पेपर में सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें क्योंकि आपको बहुत सी चीजें याद करनी पड़ेंगी। मैंने अपनी ओर से बहुत कुछ प्रिसाइज करने की कोशिश की है बेटे, इवन देन थोड़ा सा आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड रहेगा, लेकिन अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो दूसरे पाठ का नाम है आपके पुरापाषाण संस्कृतियों का सर्वेक्षण साइटें। आपका पुरापाषाण संस्कृतियों का जो सर्वेक्षण हुआ है उसकी साइटें कहाँ कहाँ पर हैं, साइट्स कहाँ पर हैं, अनुक्रम, उपकरण टाइपोलॉजी और प्रौद्योगिकी एवं निर्वाह पैटर्न, यानी कि यहाँ पर साइट्स कहाँ कहाँ पर हैं, उनके क्या अनुक्रम है, किस तरीके से वो मिलती हैं, वहां पर किस तरह के उपकरण टूल्स किस तरह के बनाए जाते थे, उनको बनाने की क्या तकनीकें थी, क्या टेक्नोलॉजी थी, और वहां पर किस तरीके का उनका जीवन यापन हुआ करता था, उनका लाइफस्टाइल कैसा था, उसके पैटर्न क्या थे, ये सब हम इस पाठ में पढ़ेंगे। तो पुरापाषाण युग जो कि लगभग दो पॉइंट दो, दो दशमलव दो मिलियन साल पहले, लगभग दो दशमलव दो मिलियन साल पहले से लेकर के दस हजार ईसा पूर्व तक चला। अभी हमारा चल रहा है 2024, सन जीरो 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 से दस हजार पहले तक, 2.2 मिलियन साल पहले से लेकर के और ईसा से दस हजार साल पहले तक जो कि चला था, उसे पुरापाषाण युग कहा जाता है। इस दौरान मानव प्रागैतिहासिक काल में पत्थर के औजारों के निर्माण और शिकारी संग्रहकर्ता संस्कृतियों के उदय द्वारा पहचाना जाता था। प्रागैतिहासिक काल बेटे उस काल को कहा जाता है जिसका हमारे पास कोई रिटर्न एविडेंस नहीं है, कोई लिखित प्रमाण हमारे पास नहीं है। इस काल में जिसे पुरापाषाण युग कहा जाता है, इस दौर में पत्थर के औजारों का निर्माण किया करता था मानव, और साथ में शिकारी हुआ करता था और संग्रह करता हुआ करता था, मतलब कि चीजें इकट्ठा करके अपने पास रखा करता था, उसे खेती करना नहीं आता था।
तो पुरापाषाण सांस्कृतिक स्थलों की जांच दर्शाती है। इन सारे के सारे सांस्कृतिक स्थल है पुरापाषाण काल के, उनकी जांच की गई तो उससे ये पता चलता है कि प्राचीन लोगों ने अलग अलग परिस्थितियों के लिए कैसे स्वयं को अनुकूलित किया, कैसे अडेप्टेशन किया, अलग अलग हालातों में वो किस तरीके से जिए, किस तरीके से रहे, ये उस टाइम के जो साइट्स हैं उनको जब स्टडी किया जाता है तो पता चलता है। साथ में उपकरणों के विकास को तकनीकी प्रगति के कई प्रकारों और स्तरों में वर्गीकृत किया जा सकता है। उस टाइम किस तरीके के टूल उन लोगों ने बनाए, किस तरीके से उनका डेवलपमेंट हुआ, कैसे उनका विकास हुआ, जैसे जैसे तकनीकी प्रगति हुई, जैसे जैसे उनके पास टेक्नोलॉजी आई, वैसे वैसे उन लोगों ने नई नई तरह के उपकरण बनाए। इनको भी कई लेवल पर बाइफरकेट बाइफरकेट करके पढ़ाया जाता है बेटा। तो लोअर पैलियोलिथिक काल में औजार बुनियादी और अपरिष्कृत थे। लोअर पैलियोलिथिक काल जो था, जिसे पुरापाषाण काल कहा जाता है, इस टाइम पर जो औजार थे, जो हथियार थे, वो बहुत ही बेसिक थे। बिल्कुल शुरुआत हुई थी औजार और हथियार बनाने की। इनको ओल्ड वन औजार के रूप में जाना जाता है। ओल्ड वन औजार कहे जाते हैं ये, जो बहुत ही एक तरह से बेसिक औजार थे, बस इस्तेमाल करने के लिए नाम के औजार थे। फिर जैसे जैसे टाइम बढ़ा, वैसे वैसे एक्यूलियन हैंडैक्सेस जैसे उन्नत औजार बनाए गए, उनकी टेक्नोलॉजी बढ़ती गई तो अच्छी क्वालिटी के हथियार औजार बनाए गए। तो ऊपरी पुरापाषाण काल में, यानी कि जब बाद में नव पाषाण काल भी जिसे कहा जाता है, मध्य पाषाण काल कहा जाता है, उस दौर में ब्लेड और कंपोजिट टूल्स, कई कई औजारों को मिला करके भी औजार बनाए जा रहे थे। तो इस तरीके से नए औजारों का विकास किया जा रहा था। तो सबसे पहले हमें पढ़ना है लिथिक प्रौद्योगिकी, यानी कि लिथिक टेक्नोलॉजी के बारे में। तो लिथिक प्रौद्योगिकी जो थी, ये प्रागैतिहासिक काल में मानव द्वारा पत्थर के औजारों और उपकरणों के निर्माण और उपयोग की प्रक्रिया थी। यानी कि जो प्रागैतिहासिक काल में इंसान पत्थर के औजार और उपकरण बनाया करते थे, उसे लिथिक टेक्नोलॉजी या फिर लिथिक प्रौद्योगिकी कहा जाता था। तो ये प्रौद्योगिकी उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण थी जो शिकार करते थे और चीजों को अपने पास स्टोर करके एक तरह से एक संग्रहण करके अपनी आजीविका। अब इस लिथिक प्रौद्योगिकी की विशेषताएं क्या क्या थी, खास खास बातें क्या क्या थी, ये हम यहाँ पर जानेंगे। तो सबसे पहली विशेषता थी इसमें सामग्री का चयन। मानव ने बहुत तरह के अधिकार पत्थर का चयन किया, कई तरह के पत्थर चुने, जैसे कि बासाल्ट, फ्लिंट, जो कि औजार बनाने के लिए परफेक्ट हुआ करते थे, इनसे उसने औजार बनाई। तो सबसे पहले हम किस पत्थर का औजार बनाएंगे, ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण हुआ करता था। ये काम किया लिथिक प्रौद्योगिकी के अंतर्गत मनुष्य ने। उसके बाद औजारों का निर्माण किया। तो औजारों को बनाने के लिए पत्थर को काटना, उनको एक तरह से एक घिसना, आकार देना, शेप देना, ये सारी तकनीकें विकसित की गई, जैसे कि चाकू, तीर, औजार और इस तरह के जो शिकार करने के उपकरण थे वो बनाए गए। इसके अलावा प्रकार भी अलग अलग श्रेणियों में लिथिक औजारों को उनने बांटा, जैसे कि ब्लेड, छैनी, माइक्रोलिथ्स वगैरह, किस काम के लिए कौन सा हथियार काम आएगा, इस तरीके से उनको प्रकारों में बांटा गया। इसके अलावा संस्कृति, तो लिथिक प्रौद्योगिकी विभिन्न मानव सभ्यताओं के विकास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। किस तरीके से? ये न केवल औजारों के निर्माण के लिए तकनीकी ज्ञान को दर्शाती है, बल्कि ये सांस्कृतिक आदान प्रदान और मानव विकास की कहानी भी हमारे सामने लाती है। जैसे जैसे मनुष्य का विकास होता गया, वैसे वैसे वो औजारों का विकास करता चला गया। इस बात को ये पूरी की पूरी जो लिथिक टेक्नोलॉजी है ये हमारे सामने लेकर के आती है। अब लिथिक प्रौद्योगिकी जो है इसका अध्ययन किया जाता है पुरातत्वविदों द्वारा। जो लोग पुरातत्व की खोज करते हैं वो लोग लिथिक प्रौद्योगिकी का अध्ययन करते हैं, जो कि पुरानी सभ्यताओं में किस तरीके से जीवन जिया जाता था ये जानने में हमें मदद करती है। तो ये तकनीक मानव विकास के बहुत से चरणों में से एक मानी जाती है, जिसने कृषि क्रांति और बाद में धातु की प्रौद्योगिकी के विकास की नींव रखी थी। यानी कि लिथिक प्रौद्योगिकी थी जिसकी वजह से लोगों ने कृषि करना सीखा, कृषि के क्षेत्र में क्रांति आई और बाद में उन लोगों ने धातु के पत्थर के औजार बनाने सीखे। इनमें पहली टेक्निक थी जो लिथिक टेक्नोलॉजी है, इसमें क्या क्या टेक्निक आती है इनके बारे में हम जानेंगे। पहली थी फ्लिंट नैपिंग तकनीक, जिसे कहा जाता है। ये बहुत पुरानी तकनीक थी जिसका इस्तेमाल पत्थर के औजारों को बनाने के लिए किया जाता था और फ्लिंट जैसा कठोर कठोर पत्थर होता था, बहुत सख्त पत्थर होता था, उससे औजार बनाए जाते थे फ्लिंट टेक्नोलॉजी के जरिए। तो ये तकनीक इंसान के शुरुआती चरण में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है, जब मानव ने विकास करना शुरू किया था, औजार बनाना शुरू किया था और इसके माध्यम से उसने अपने लिए उपकरण बनाए थे। इन उपकरणों को शिकार करने के लिए, खाना पकाने के लिए और बाकी सारे कामों के लिए इस्तेमाल किया करता था। तो फ्लिंट नैपिंग तकनीक के पहलू क्या क्या थे? सबसे पहली बात तो सामग्री का चयन, फ्लिंट का इस्तेमाल किया जाता था जो कि सिलिका से भरा हुआ पत्थर होता था। ऐसा पत्थर था जिसमें सिलिका बहुत ज्यादा हुआ करता था, जो कि आसानी से टूट जाता था और धारदार किनारे बनाने के लिए बहुत ही अच्छा हुआ करता था। इसके धारदार किनारे बनाए जा सकते थे, आसानी से टूट जाता था, सिलिका का पत्थर ये हुआ करता था। इसके इस्तेमाल करने के लिए पहले सही आकार में काटा जाता है इसको, उसके बाद इस्तेमाल किया जाता था। तो ये आपका सामग्री का चयन, फ्लिंट को इस्तेमाल किया जाता था। साथ में टूल का निर्माण किया। इस टाइम में नैपिंग प्रक्रिया में पत्थर को, पत्थर जो मिल गया उसको अलग-अलग तरह के औजारों में।